Om Shanti. Om Shanti. अंतर मन में ज्योति जगा लो, होगा दूर अंधेरा। शिव का कर लो ध्यान आ रहा पावन पुण्य सवेरा। तुम हो कौन, कहाँ से आए, अपने आप को जानो। राजयोग के द्वारा अपना परम पिता पहचानो। इसी राजपथ पर चल कर तुम पालो अपना बसेरा।
Om Shanti. मुरली की तारीख है तीस दस दो हजार इक्कीस। बाप दादा मुरली के अंदर कई अच्छे अच्छे राज कहें, गुह्य राज कहें, वह हमें बताते रहते हैं। आज भी बाबा बहुत अच्छे अच्छे गुह्य राज बता रहे। एक तो बाबा कहते हैं, बच्चे मैं जो पढ़ाई पढ़ाता हूँ सभी पढ़ेंगे नहीं, सब तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन साथ में सब चलेंगे। ये भी वंडरफुल बात है। बाबा को पहचानेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, पर बाबा कहते साथ तो मेरे चलेंगे ही चलेंगे। क्यों? मैं आया हूं सबको ले जाने, चाहे चाहो न चाहो, इच्छा हो या न हो, पर ये तो प्रोग्राम है, सबको साथ चलना है।
फिर अभी दिवाली आ रही है, तो बाबा ने आज दिवाली को भी याद किया कि हमारी सच्ची दिवाली दीपावली किसको कहेंगे। वो भक्ति की भी दीपावली बाबा याद कर रहे, दीपमाला, ये ज्ञान की दीपमाला। तुम बच्चों की ज्योति जग गई, अब तुम्हें औरों की ज्योति जगानी है। बहुत मीठी मीठी शिक्षाएं बाबा मुरली में दे रहे, बाबा की मुरली सुनेंगे। मीठे बच्चे, तुम जानते हो सभी आत्माएं बेहद के बाप से पढ़ेगी नहीं। सभी आत्माएं बेहद के बाप से पढ़ेगी नहीं, लेकिन साथ में जरूर चलेगी। प्रश्न है, चक्रवर्ती राजा बनने वाले बच्चों को किस बात का बहुत बहुत कदर होगा? बाबा हम बच्चों को चक्रवर्ती राजा बना रहे, प्रजा नहीं बना रहे। बाबा कहते उसके लिए जो बच्चे ऊंच पद का लक्ष्य रख के पुरुषार्थ करते ना, उनको किस बात का कदर होगा। बहुत जरूरी बात बाबा बता रहे हैं, हम नोट भी करेंगे और प्रैक्टिकल भी जीवन में करते चलना है उस बात को। उन्हें पढ़ाई का बहुत कदर होगा। पिछले दो तीन दिन से भी हम मुरली सुन रहे, पढ़ाई पर बाबा बता रहे। तो बाबा कहते ऐसे बच्चों को पढ़ाई का बहुत कदर होगा, कहां भी रहकर पढ़ाई जरूर पढ़ेंगे। बाबा की ऐसी पढ़ाई है, भारत में बैठे, विदेश में बैठे, कहां भी बैठे ये पढ़ाई पढ़ सकते हैं। फिर दूसरी बात, साथ साथ संबंधियों से तोड़ निभाते याद में रहने का अभ्यास करें। देखो बाबा कैसे चारों ही प्रकार की बात बता रहे हैं। पहले पढ़ाई की बात बताई, फिर बाबा कहते प्रवृत्ति में रहते वो तोड़ भी निभाएंगे, किसको नाराज भी नहीं करेंगे, ढंग से चलेंगे, कमल फूल समान जीवन बनाएंगे। फिर तीसरी बात, याद में रहने का अभ्यास करेंगे। चौथी बात, सबको ये पैगाम देंगे कि बाबा को याद करो तो शांति धाम सुखधाम में चले जाएंगे। चारों ही विषय बता दिए बाबा ने, तब तो चक्रवर्ती राजा बनेंगे ना। और चारों ही विषय का जो आधार है, ये पांचवी बात, इस श्रीमत पर पूरा पूरा चलने वाले जो बच्चे हैं वो चक्रवर्ती राजा बनते। हर बात में श्रीमत, चारों ही विषय में जो बाबा की श्रीमत है उसका पालन करेंगे। Om Shanti. बाप को सभी रूहानी बच्चों को साथ साथ जो सृष्टि भर में जीवात्माएं हैं उन सब जीवात्माओं को वापस ले जाना है। बाबा के मुरली की शुरुआत देखो, सबको वापस ले जाना है, क्योंकि अब अंधियारी रात पूरी होती है। पुरानी दुनिया पूरी होकर नई दुनिया की स्थापना हो रही है। दुनिया तो है पर दुनिया क्या हो गई है? पुरानी हो गई। दुनिया एक ही है, पुरानी से अभी नई बनेगी। सतयुग आदि में बरोबर देवी देवता धर्म था, अब वह सूर्यवंशी चंद्रवंशी नहीं है। बाप समझाते हैं उन्होंने पुनर्जन्म लेते लेते अब चौरासी जन्म पूरे किए। कौन? वही देवी देवता है। इस समय सब पाठधारी तमो प्रधान हो गए हैं। चाहते भी हैं राम राज्य, नई दुनिया, नई दहली। जैसे बच्चे कहते हैं ना, हमको ना फलानी नई चीज चाहिए। बच्चे होते माँ बाप को बोलते ये नई चीज मुझे चाहिए, ये नई चीज मुझे चाहिए। ये भी कहते हैं बाबा नई दुनिया के लिए हमको नए वस्त्र चाहिए। कौन से वस्त्र? शरीर रूपी वस्त्र। दिवाली आती है तो स्थूल वस्त्र भी लोग नए पहनते, सकून करते। भले गरीब लोग होंगे ना, सादा वस्त्र नया लेंगे, सस्ता वाला लेंगे, पर कुछ तो नया पहनते। ये नई दुनिया की निशानी। दीपमाला पर मनुष्य नए वस्त्र पहनते। हमको तो याद है, हम छोटे छोटे बच्चे थे घर में, दिवाली की खुशी तो दो महीना पहले से शुरू हो जाती थी और फिर तीन दिन रहती है ना दिवाली। नया वर्ष आता है, भाई दूज आता है, तो पहले से लेकर के माँ पिताजी को पहला दिन हम ये पहनेंगे, दूसरा दिन ये पहनेंगे, तीसरा दिन ये पहनेंगे, ये खाएंगे, ये पिएंगे, इधर घूमने जाएंगे, फटाके फोड़ेंगे, खुशी खुशी खुशी, नई दुनिया का यादगार। तो बाबा कहते दीपमाला पर मनुष्य नए वस्त्र पहनते। कृष्ण जयंती पर नए वस्त्र पहनने की बात नहीं रहती है, वो तो मनाते हैं। खास दीपमाला पर नए वस्त्र पहनने के लिए खरीदारी बहुत करते हैं। अच्छा, ये भी एक सकून यादगार है। कोई ना कोई चीज दिवाली में खरीदते हैं। पैसे वाले सोना चांदी खरीदेंगे, साधारण लोग साधारण चीज खरीदेंगे। अच्छा, और कुछ नहीं, दीपक तो खरीद लेते हैं, दीपक जलाते हैं, तो कितना एक्यूरेट यादगार है। दीपमाला पर ज्योत जगाते, तुम्हारी अब ज्योत जगी है, तुम्हें फिर औरों की ज्योत जगानी है। उन्हों की है भक्ति मार्ग की दीपमाला, तुम्हारी है ज्ञान की दीपमाला। तुमको कोई कपड़े आदि नहीं बदलने हैं। तुम्हारी जब ज्योति जग जाएगी तो फिर नई दुनिया में तुमको नए वस्त्र भी मिलेंगे। बाबा कहते मैं तो सबको लेके जाऊंगा, आया हूं तुमको ले जाने, कोई चाहे या न चाहे। बुलाते हैं, हे पतित पावन आओ, वो फिर कहते लिबरेटर आओ। कोई किस भाषा में कहता है, कोई किस भाषा में। मैं कल्प कल्प आकर सबको ले जाता हूं। सतयुग में तो बहुत थोड़े मनुष्य होते हैं, आप कितने ढेर पार्टधारी हैं। ये है जीवात्माएं। शरीर को जीव कहा जाता। ऐसे नहीं कि जीव कहता है कि मैं एक आत्मा छोड़ करके दूसरा लेता हूं। शरीर तो बोल नहीं सकता ना, आत्मा बोलेगी कि मैं शरीर छोड़कर दूसरा लेती हूं। नहीं, आत्मा कहती है मैं एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हूं। परंतु यह भी किसको पता नहीं कि हम चौरासी जन्म लेते, कितने लेते वो नहीं मालूम। ऐसे भी नहीं कि सबको चौरासी जन्म मिलते हैं, सबका हिसाब अपना, हर एक का हिसाब अपना है, एक का न मिले दूसरे से। हाँ, जो पहले पहले आते हैं वो जरूर ज्यादा जन्म लेंगे। तो ज्यादा से ज्यादा कितने? चौरासी। और कम से कम, कल परसों भी बाबा ने कहा ना, एक जन्म भी होता है।
ये बाप बैठ समझाते हैं। सबको तो नहीं पढ़ाएंगे, सारी दुनिया को तो बाबा नहीं पढ़ाएगा, परंतु सबको साथ में जरूर लेके जाऊंगा। क्यों? जरूरी लाइन ड्रामा अनुसार मैं बांधा हुआ हूं तुमको ले जाने के लिए, मेरा पार्ट है, मेरी ड्यूटी है, मैं बांधा हुआ हूं। दुनिया ये नहीं जानती कि पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है। बाबा आकर नई दुनिया की स्थापना तो जरूर करेंगे। मनुष्य को रचता रचना के आद मध्य अंत का रिंचक मात्र भी नॉलेज नहीं है। हाँ, भक्ति मार्ग का पता है, भक्ति मार्ग की रस्म रिवाज अलग है, ज्ञान मार्ग की रस्म रिवाज बिल्कुल अलग है। ये तो नहीं हो सकता कि सतयुग से कलयुग तक भक्ति ही चलती रहे। गाया जाता ज्ञान दिन, भक्ति रात। अंधियारी रात में मनुष्य धक्के खाते हैं। बाबा कहते ठिकर भीतर में भी जाकर के ना मुझे ढूंढते, उसमें भी भगवान है ढूंढते हैं। अच्छा, कोई हनुमान का साक्षात्कार करते, कोई गणेश का साक्षात्कार करते, अब सब तो भगवान तो है नहीं ना, मेरा अपना शरीर तो कोई है नहीं। माया रावण ने ना सबको बुद्धू बना दिया, बुद्धू बना दिया। भारतवासियों को ये भी पता नहीं कि राम राज्य कहा किसको जाता। ये ध्यान में भी आता है कि लक्ष्मी नारायण का राज्य इस दुनिया पर था, बस कह देते राम राज्य चाहिए। अब राम कोई रघुपति वाला तो नहीं ना, राम कौन? शिव बाबा, जो नई दुनिया बनाते हैं, राम राज्य बनाते हैं। उनके लिए शास्त्रों में बहुत उल्टी बातें लिख दिया। मनुष्य मौत से कितना डरते हैं, लाइफ को बचाने के लिए दुआएं मांगते, बीमार होंगे तो भी दुआएं मांगते बच जावे। अभी तो ढेर मरने वाले हैं, मर रहे हैं ना अभी तो सारे। अच्छा, उनके लिए क्या कहेंगे? बाप को बुलाया ही तो इसीलिए ना कि आकर के हमको ले जाओ, पावन दुनिया में ले चलो। शांति धाम में मैं शरीरों को थोड़ी लेके जाऊंगा, आत्माओं को लेके जाऊंगा, तो मरना तो पड़ेगा।
वहां तो आत्माएं जाएंगी, ये तो पुराना छीछी शरीर है, भंभोर को आग लगनी है, इसीलिए क्या है, आग का ना गोला बनाते, बॉम्ब बनाते, क्योंकि आग लगेगी। अब वो कहते बॉम्ब्स न बनावे, अब इतनी भी समझ नहीं, तो जिसके पास क्या होता है, ज्यादा बॉम्ब होते हैं ना, बॉम्ब्स बनाते, मिसाइल्स, तो वो ज्यादा शक्तिशाली हो जाते। फिर दूसरे अपने को बचा कैसे सके अगर बॉम्ब्स न बनावे। अब वो जब सब समुद्र में डाले तब वह भी बनाना बंद करे। एक बनाता, दूसरा कंपैरिजन में ज्यादा बनाता, परंतु समुद्र से भी, मान लो समुद्र में डाल दिया, समुद्र से भी तो बादल पानी खींचता है, वह बरसात पड़ेगी तो फिर नुकसान हो जाएगा, खेती आदि जल जाएगी। इसलिए ड्रामा में युक्ति रची हुई है, ये सब कल्याणकारी युक्ति है विनाश के लिए। पहले ये बॉम्ब्स नहीं था, अब भी निकले हैं, इसलिए ये सारी धम धम मची हुई है। अब ये तुम जानते हो कि ये सब है भावी, क्यों बना bombs, natural calamity, civil war क्यों होती है, ड्रामा की भावी बनी हुई है, उसको होना ही है। तुम्हारे में भी बहुतों को विनाश की भावी का निश्चय नहीं है। अगर होता ना तो योग बहुत अच्छी तरह करते, ये बात तो सही है। निश्चय की कमी हो जाती, बाबा को याद नहीं करते जितना चाहिए उतना, नहीं तो फिर विकर्म विनाश हो जाए, संपन्न बन जाए। हम्म, योग बल से विश्व की बादशाही लेनी है। तुम्हारा सब कुछ गुप्त है, सिखलाने वाला भी तो गुप्त है, शिव बाबा ही गुप्त है। इन आंखों से देखने में नहीं आता। जब तुमने आत्मा को रियलाइज किया है कि मुझ आत्मा में चौरासी जन्मों का पार्ट भरा हुआ है, अहम आत्मा अविनाशी है, तो ये अति गुह्य बात है। कितनी गुह्य बातें आज बाबा सुना रहे हैं। अखबार में भी लिखा है कि आत्मा क्या है जो शरीर में रहती है, ये कोई बतावे, ऐसा पेपर में आया, कोई बतावे तो हम उनको लाखों रुपए दे सकते। आत्मा क्या है, कहां से आती, कैसे पार्ट बजाती है, कोई भी नहीं जानता। कोई कहते बुद्ध बुद्धा है, जाके मिक्स हो जाता समुद्र में। कोई कहता ब्रह्म तत्व बड़ी ज्योति है, उसमें जाके आत्मा लीन हो जाती है। तो अनेक प्रकार की बातें कहते हैं।
तुम जानते हो आत्मा है बिंदी, उसमें पार्ट बजाने की नूंद है और ये ड्रामा अनादि बना हुआ है, इसका कभी विनाश नहीं होता। पार्ट विनाश नहीं होगा, आत्मा अविनाशी, आत्मा भी अविनाशी है, उनको वो पार्ट बजाना है, फर्क नहीं पड़ सकता। ये सब बातें उनकी बुद्धि में बैठेगी जिनके बुद्धि में कल्प पहले बैठी। बाबा कहते इतने ढेर मनुष्यों को मैं कैसे पढ़ाऊंगा? हाँ, इतना बच्चे समझेंगे कि बाबा कहते मामेकम याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे, सबको मंत्र मिलेगा, बाप ये मंत्र सबके लिए देते, इतना सबको मालूम पड़ेगा। भगवान शिव पिता परमात्मा है, उनको याद करने से विकर्म विनाश होंगे। बाप समझाते तुम बच्चों को तो दैवी गुण धारण करने हैं, अवगुणों को छोड़ना है, देभान को छोड़ो, फिर भी छोड़ते नहीं। कितना बाबा समझा रहे, अब तक कहीं नहीं छोड़ते। उन बेचारों को क्या मिलेगा? एक दो से प्यार से नहीं चलते। भाई ध्यान दो, ये गुण धारण करो, एक दो से प्यार से चलना है, खीर खंड होके चलना है, तुमको बहुत मीठा बनना है। लिखो लिखो, दिमाग में लिखो, बहुत मीठा बनना है। प्यार का सागर बाबा है, तुमको भी सबको बहुत प्यार करना है। एक दो से प्यार से नहीं चलते बच्चे। बाबा कहते नहीं बच्चे, बहुत मीठे बनो। फिर बाबा कहते तुम भी उनके बच्चे हो तो बहुत प्यारा बनना पड़े। कभी कोई कितना भी गुस्सा करे, कोई कितना भी गुस्सा करे, स्तुति निंदा सब कुछ सहन करना है। कोई दिवाला मारता है तो समझते बाबा अभी सहायता करो, बाबा आप मदद करो। अरे ये तो तुम्हारा कर्म भोग है, वो तो तुमको सहन करना पड़ेगा। बाबा इसमें क्या करेगा? बाप आया है आत्माओं को ले जाने, यह भी तुम बच्चे जानते हो। दुनिया में सब घोर अंधियारे में है। भक्ति मार्ग में जरूर भक्तों का मान होना चाहिए। शंकराचार्य आदि ये सब तो भगत है ना। शंकराचार्य कौन है? समाधि साधना करने वाला, तो भगत तो हो गया ना।
फिर बाबा ने बहुत अच्छा शब्द दिया उनको, टाइटल दिया, उनको कहते पवित्र भगत, ब्रह्मचारी, पवित्र भगत। भक्ति कल्ट तो है ना, जो पवित्र रहते हैं उनके बड़े बड़े ना अखाड़े, हाँ जाके देखो कितने अखाड़े बड़े बड़े बनाते, उनका कितना मान है। रिलीजियस किताबों का भी बहुत मान है, जो किताब बनाते उनको बड़ी बड़ी ना परिक्रमा दिलाते, खुद भी देते, किताबों को भी दिलाते। भक्ति का मान बहुत है, भक्ति में शो भी है और ऐसे मान भी है, बहुत सब सामग्री बनी हुई है ना सारी। ज्ञान का किसको पता नहीं, सीधा साधा ज्ञान है बाबा का, किसको पता नहीं। तुम जब देवता बनते हो तो तुम्हारी कितनी महिमा होती है। ऐसा कोई नहीं होगा जिनके माँ बाप किसी न किसी मंदिर आदि में नहीं जाते होंगे। कहाँ न कहाँ कोई जाता, कोई किसको मानता, कोई किसको मानता। अच्छा, कुछ न कुछ भक्ति के चिन्ह न घर में जरूर होते हैं। कोई मूर्ति रखी हुई होगी, अच्छा मूर्ति को नहीं मानते तो ज्योत जला देते हैं, कुछ ना कुछ निशानी चलती रहती है। अच्छा, हे भगवान कहना, हे भगवान, हे ईश्वर, हे प्रभु, ये भी तो भक्ति मार्ग है। भक्ति में याद किया। अब तुम बेहद बाबा के बने हो, यह बाप और ये दादा, इसलिए त्रिमूर्ति के चित्र पर समझाना बड़ा अच्छा है। भल कोई कहे दादा को क्यों रखा है, कई लोग पूछते हैं, सब गड़बड़ इधर ही उनकी होती है, दादा को क्यों रखा? अरे प्रजापिता ब्रह्मा तो जरूर चाहिए ना, ये तो झाड़ के नीचे तपस्या कर रहे, परंतु वह बदलते रहते हैं। ये जो मुख्य है ना वो सदैव कायम है, यहाँ चेंज नहीं होगा। इसमें बच्चों को ना बहुत मीठा बनना है, चलन बड़ी रॉयल थी। देखो दैवी गुण कितने बता दिए बाबा ने, मीठा बनो, दैवी चलन, रॉयल्टी, सबसे प्यार करो, निंदा स्तुति मान अपमान सहन करो और बात कम करो। कल परसों भी बाबा ने कहा अभ्यास करो, बात कम करो।
और नए हैं तो पहले पहले बाबा का परिचय देना है। ज्यादा तिक तिक करना भी फालतू है, बहुत सारा ज्ञान डिटेल बताना, बहुत थोड़ा बोलो। तुमने भी भक्ति मार्ग में बहुत बोला, रड़ियां मारी है, अब शांत हो जाओ, अब साइलेंस में रहो। कितने धक्के खाए, खाए ना सभी ने धक्के, तिरसठ जन्म। अब तुमको सिंपल बाबा समझाता, सब छुड़ा दिया बाबा ने, सिंपल समझाता है क्या? बाबा को याद करो, योग बल से विश्व के मालिक बन जाएंगे। आगे चल करके ना ये पता पड़ेगा कि नंबरवार कौन कौन क्या बनेंगे, यही रिजल्ट आउट होगा। इसलिए बहुत जल्दी जल्दी पुरुषार्थ करना है, यही पता चलेगा। प्रजा का हिसाब थोड़ी निकालेंगे, वो तो लाखों है, मुख्य मुख्य पद पता चल जाएगा, वह तो लाखों करोड़ों हो जाते। जो ब्राह्मण बनेंगे वो सूर्यवंशी चंद्रवंशी बनेंगे। आगे चल करके ना बहुत याद करने लग पड़ेंगे। अभी बहुत याद करते ना बाबा को, जब मौत सामने आएगा तो क्या होगा? वैराग्य आ जाएगा। अभी आता जा रहा है, ऑटोमेटिक आता है। अरे ये वही तो महाभारत की लड़ाई है, देख रहे प्रैक्टिकल विनाश, दिन प्रतिदिन निश्चय बढ़ेगा, विश्वास होता जाएगा, विनाश हो रहा है, हो रहा है। सभी आत्माएं हिसाब किताब चुकतू करके जाएगी। इनको कहते कयामत का समय। इतने सब शरीर खत्म हो जाएगा, तब तो बाबा कहते कितनी खाद मिलेगी, करोड़ों आत्माएं शरीर छोड़ेगी, जमीन कितनी अच्छी बन जाएगी। अच्छा, नेचुरल कैलेमिटीज भी तो होनी है, ड्रामा में नोंद है, नहीं तो विनाश कैसे होगा, सफाई कैसे होगी? ड्रामा में नोंद है, नई बात नहीं है कोई। अच्छा, फेमन पड़ता है, अकाल, अकाल पड़ता है, अकाल के कारण मनुष्य भूखों मरते हैं। अब तो थोड़ा थोड़ा हो रहा है, लेकिन अभी थोड़े ही समय में चारों दिशाओं में ये सब बात होगी। कल्पना करो क्या हालत होगी। इसीलिए हमें सावधानी बाबा की याद रखनी है, पुरुषार्थ में तीव्रता लानी है, योग ज्यादा करो, दैवी गुणों की धारणा करो, चारों ही सब्जेक्ट उसमें हमको पास विथ ऑनर बनना है।
बाबा जानते मेरे बच्चे बहुत दुखी हैं, सबको दुखों से छुड़ाकर मैं वापस ले जाऊंगा। बाबा कहते ये ना सब आपस में लड़ेंगे, हाँ, कौरव सेना यादव ये सब क्या करेंगे, आपस में लड़ेंगे, लड़ मर करके भाई भाई क्या करेंगे, मर्डर करके खत्म हो जाएंगे और मक्खन तुमको मिलेगा। दो बंदर भी आपस में लड़ेंगे, मक्खन हमको मिलेगा। सारे विश्व के तुम मालिक बनते हो, ये है मक्खन। मुख में चंद्रमा का साक्षात्कार करते थे ना, बताया ना, वो माँ ने कृष्ण के मुख में क्या किया, ऐसा मुख खोला तो उसको पूरा चंद्रमा का दर्शन हुआ। मुख में ये विश्व का गोला आ जाता है, ऐसा दिखाते ऐसे रो ऐसे गोल घूमता रहता है। तुम प्रिंस प्रिंसेस बनते हो, सारी सृष्टि तुम्हारी मुट्ठी में। देखो बाबा कितना ऊंचे बना रहे। अच्छा, मुख में भी और मुट्ठी में भी दिखाते। अब स्वर्ग का गोला तुम्हारे मुख में है। तुम जानते हो योग बल से हम विश्व के मालिक बनते। योग से हेल्थ, ज्ञान से वेल्थ मिलती है। तुम चक्रवर्ती राजा बनते हो, परंतु ना बच्चों को इतना कदर नहीं है। भाई ऐसा नहीं होना चाहिए। कदर, बाबा की कदर, बाबा की पढ़ाई की कदर, क्योंकि पढ़ाई से राजाई मिलेगी, पढ़ाई से मर्तबा मिलेगा, और पढ़ाई में फिर चारों विषय आ जाते। बच्चों को इतनी कदर नहीं है किस चीज की, पढ़ाई की। भल बदली हो जाती है, परंतु बाप कहते कहां भी रहो पढ़ो। चलो मुंबई से कलकत्ता, बेंगलोर, चलो दुबई गए, लंदन गए, ट्रांसफर हुआ तो क्या हो गया, कहां भी पढ़ सकते। एक तो पवित्र रहो जहां भी रहो, दूसरा ना खान पान की शुद्धि रखो। कई है ना फेल हो जाते, कांदा लहसुन खा लेते, विकारी मनुष्य के हाथों का खा लेते, कभी नहीं खाना चाहिए। सबसे तोड़ निभाना है, श्रीमत लो, तोड़ निभाना है। ये दुनिया दुख देने वाली है। मुख्य काम कटारी, वो भी मुश्किल छोड़ते, अगर कुछ कहो ट्रेटर बन जाते, फिर अबलाओं पर कितने विघ्न पड़ते। ये आर्य समाजी तो अभी आए, पिछाड़ी की टाली है आर्य समाजी।
देवताओं को मानने वाले नहीं है, वो नहीं मानते हैं। महावीर हनुमान का नाम है, वीरता दिखाइए। जैनियों ने भी तो महावीर नाम रखा। अब अर्थ तो तुम समझते हो, तुम बच्चे भी महावीर हो। क्यों? रावण पर जीत पाते। कितने महावीर है हम तो। हम्म, ये है सारी योग बल की बात। तुम बाबा को याद करते हो तो उनसे विकर्म विनाश होते हैं, फिर शांति सुख में चले जाएंगे। ये पैगाम सबको देना है। ये स्थापना बड़ी वंडरफुल है, इनको कोई नहीं जानता। अच्छा, तुम्हारे में भी तो नंबरवार है, बच्चे भी नंबरवार जानते हैं। कोई भी अंदर विकार नहीं होना चाहिए। आत्मा को बाप ज्ञान दे रहे, आत्मा विकारी बनती है, सब कुछ आत्मा करती है। तो अभी बाप की श्रीमत पर पूरा चलना चाहिए। सतगुरु के सन्मुख रहकर निंदा कराई ना, ठौर नहीं पा सकते। सतगुरु के निंदक ठौर ना पाए। बाबा का बनकर उल्टा काम नहीं करना है। कोई भी पाप किया माना निंदा, कोई भी पाप किया माना निंदा कराई। टीचर की मत पर नहीं चलेंगे तो भी ठौर नहीं पाएंगे, नापास हो जाएंगे। टीचर की शिक्षा लेते रहोगे अगर तो पास विथ ऑनर हो जाएंगे। तो वो हद की बातें और ये बेहद की बातें हैं। भगवान कौन है दुनिया में किसको मालूम नहीं। माया भी सतो रजो तमो होती है भाई, नोट करो, माया सतो रजो तमो। अब माया तमो प्रधान बन गई। देखो क्या क्या करते रहते, कोई में बुद्धि नहीं कि हमको किसको आग लगाते हैं हम लोग, कितना नुकसान होता है। तमो प्रधान माया आग लगवा देती, नुकसान करवा देती है। ये भी तो ड्रामा में नूंद है। जो कुछ होता है ना ड्रामा अनुसार होता है। यादवों का प्लान, कौरवों का प्लान, फिर पांडवों का, तीनों क्या करतब है। पांडवों को ऊंचते ऊंच प्लान बताने वाला है बाबा। नई दुनिया में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, अभी पुरानी दुनिया का विनाश होना है। तुम मोस्ट बिलवेड बाप से मोस्ट बिलवेड बच्चे वर्षा ले रहे। बाबा मोस्ट बिलवेड और हम बच्चे भी हैं मोस्ट बिलवेड।
बाबा के बिगर कोई कह न सके क्या हम तुमको साथ ले जाएगा। हुँ? वह कह देते सब परमात्मा ही परमात्मा, परमात्मा यहाँ ही बैठा हुआ है। नहीं, वो आता है लेके जाता है। फिर ये कहना वो आएगा कैसे अगर यहाँ ही परमात्मा है? क्यों कहते छोड़ भी दे आकाश सिंहासन, फिर धरती पर आ जा रहे। तो ये सब बातें तुम बच्चे जानते हो और न जाने कोई। अच्छा, मीठे मीठे सिके लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सारे पहला, विनाश की भावी को जान, पूरा पूरा श्रीमत पर चलना है। विनाश होना है, होना है, होना है, समझना पड़े तो श्रीमत पर चले। याद के बल से <coughs> विश्व की बादशाही लेने का पुरुषार्थ करना है। अपनी जगी हुई ज्योत से सबकी ज्योत जगाकर सच्ची दीपावली मनानी, आत्माओं की ज्योत जगाओ। दूसरा, स्तुति निंदा सब कुछ सहन करते हुए बाप समान प्यार का सागर बनना है। चलन बड़ी रॉयल रखनी है और बात बहुत कम करनी है। वरदान है ईश्वरीय कुल की स्मृति द्वारा माया का सामना करने वाले सदा समर्थ स्वरूप भव। किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करनी है तो पहले स्मृति द्वारा समृद्धि स्वरूप बनो। समृद्धि आने से क्या होता? माया का सामना करना सहज होता है। जैसे स्मृति होती है ना, तो स्वरूप भी वैसा बन जाता है। इसलिए सदैव पावरफुल स्मृति रहे कि जब तक ये ईश्वरीय जन्म है तब तक हर सेकंड, हर संकल्प, हर कार्य ईश्वरीय सेवा पर हूं। हमारा ये ईश्वरीय कुल है, यह स्मृति की सीट सर्व कमजोरियों को समाप्त कर देगी। स्लोगन है, सत्य समय प्रमाण स्वयं सिद्ध होता है। सत्य जो है, सच, वो समय प्रमाण स्वयं ही सिद्ध होता है, उसको सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं। सत्य अपने आप में सिद्ध है, उसको सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं। हमारा काम है ईमानदारी से चलते रहे, चलते रहे, हम सच्चे हैं, अपने आप सिद्ध हो जाएगा। पर वो विश्वास होना चाहिए, धैर्यता होनी चाहिए, तब तो सफल होंगे। Om Shanti.
जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा।
जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा।
पुराना जगत अब तो नया हो जाएगा।
अधर्म का विनाश सत्य धर्म आएगा।
ओ पुराना जगत अब तो नया हो जाएगा।
अधर्म का विनाश सत्य धर्म आएगा।
जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा।
जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा।